नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Jantantra tv, मैं हूं आपके साथ बसंत शर्मा। Uttarakhand की बात के साथ करते हैं बुलेटिन की शुरुआत। जहां पूरा भारत देश स्वतंत्रता दिवस की अठहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहा है, तो वहीं इस शुभ अवसर पर Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने समस्त प्रदेशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं। साथ ही बीजेपी मुख्यालय में तिरंगा उन्होंने फहराया। तो वहीं इस मौके पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट समेत पार्टी के तमाम पदाधिकारी भी मौजूद रहे।
व्यक्त करता हूं और हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में आज हमारा देश तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। आज विश्व के अंदर भारत दुनिया का सशक्त भारत, समृद्ध भारत के रूप में आज पहचान बना रहा है। हमारे शहीदों के, हमारे बलिदानियों के, हमारे सैनिकों के, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के जो सपने थे, उन सपनों को हम सब साकार करें। हम सब अपने जो भी हमारे कर्तव्य हैं, उन कर्तव्यों का पूर्ण निष्ठा के साथ, पूर्ण समर्पण के साथ, पूर्ण मनोयोग के साथ हम अपना योगदान दें तो निश्चित रूप से हमारे प्रधानमंत्री जी का जो विकसित भारत का संकल्प है, वो विकसित भारत का संकल्प पूरा होगा। हम सबको इसमें अपना योगदान देना है। Uttarakhand हिंदुस्तान का श्रेष्ठ राज्य बने, हर एक Uttarakhand वासी उस दिशा में आज आगे बढ़ रहा है। एस डी जी गोल्स को प्राप्त करने में जो नीति आयोग के आंकड़े आए हैं, उन आंकड़ों में Uttarakhand हिंदुस्तान के नंबर वन के राज्यों में इस रैंकिंग में आया है। निश्चित रूप से हमारे प्रधानमंत्री जी का जो बाबा केदार की भूमि से कथन था कि इक्कीसवीं सदी का तीसरा दशक Uttarakhand का दशक होगा, हम उस दशक को बनाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे, परिश्रम करेंगे, प्रयत्न करेंगे और सभी मिलजुल कर काम करेंगे। आप सबको एक बार फिर से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
सर, कैप्टन राहुल की शहादत के ऊपर। दीपक दीपक दीपक।
कैप्टन दीपक की शहादत ऐसे अवसर पर हुई है, देश की रक्षा के लिए उन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है। उनका ये बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। जो देश देश के दुश्मन हैं, उन दस, उन दुश्मनों को करारा जवाब दिया जाएगा। पूरा देश, पूरा Uttarakhand आज उनके परिवार के साथ है। इस अवसर पर जो उनके परिवार के लोगों को एक बहुत ही अपूर्णीय क्षति हुई है, आघात पहुंचा है, मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि भगवान उनको <clears throat> इस कष्ट को सहन करने की शक्ति दे और दिवंगत आत्मा को अपने स्थान दे।
स्वतंत्रता दिवस की अठहत्तरवीं वर्षगांठ पर राजभवन में ध्वजारोहण किया गया। राज्यपाल गुरमीत सिंह ने ध्वजारोहण किया। इस मौके पर राज्यपाल गुरमीत सिंह ने सभी देश प्रदेशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई दी। उन्होंने कहा कि आज का दिन हम सबके लिए बहुत खास दिन है। आज भी जो जवान आज सीमा पर बैठे हैं वो हमारे देश की रक्षा कर रहे हैं, उन सब का आभार व्यक्त करता हूं। राज्यपाल ने कहा, आज हमारा देश हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है।
आज अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर हर उत्तराखंडी, हर भारतीय को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। आज का दिन हम हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि जिन्होंने हम हमको हमारे को आज़ादी दिलाई, उन ज्ञात अज्ञात सेनानियों को उनके सर्वोच्च बलिदान, उनकी निष्ठा, उनके सुप्रीम सेक्रीफाइस को हम नमन करें, ट्रिब्यूट पेश करें। उसके साथ आज के दिन में भी जो सीमा पर हमारे जवान तैनात हैं, जो राष्ट्र को मजबूत करने के लिए हर क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, उन सबका आभार प्रकट करना चाहते हैं।
तो स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर देश भर में आज हर्षोल्लास का माहौल है। Uttarakhand में भी स्वतंत्रता दिवस धूमधाम से मनाया जा रहा है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण महारा ने कांग्रेस मुख्यालय में ध्वजारोहण किया। इस दौरान कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण महारा समेत पार्टी के तमाम कार्यकर्ता मौजूद रहे। अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Uttarakhand विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी, अब आपको ये भी जानकारी हम दे दें, उन्होंने विधानसभा भवन देहरादून में ध्वजारोहण किया। इस अवसर पर रायपुर विधायक उमेश शर्मा काऊ समेत विधानसभा के आला अधिकारी मौजूद रहे। इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष ने स्वतंत्रता दिवस संग्राम को लेकर भी बातचीत की और साथ ही कहा कि जिन लोगों ने अपना बलिदान देश की आज़ादी में दिया वो वीर हैं और शहीदों और राज्य आंदोलनकारियों की शहादत को उन्होंने याद किया। उन्होंने ध्वजारोहण के बाद प्रदेशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं भी दी। अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर ध्वजारोहण देखने को मिला देहरादून में। उसके बाद प्रदेशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं यहां पर दी गई। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो आज पूरे देश में हर्षोल्लास का माहौल है। Uttarakhand में भी आज यही आलम देखने को मिला है। पूरे Uttarakhand में प्रदेशवासियों को आज हार्दिक शुभकामनाएं स्वतंत्रता दिवस को लेकर दी गई हैं और ये जो पर्व है जन जन का पर्व है, ये बात भी यहाँ पर कही गई।
देखिए, ऐसा है, भारत वर्ष ने सतहत्तर वर्ष पूर्ण किए हैं अपनी स्वतंत्रता के और अठहत्तरवें वर्ष में हम लोग चल रहे हैं। सबसे पहले मैं सभी प्रदेशवासियों को अपनी ओर से, अपनी विधानसभा की ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई देती हूँ।
आकलन का समय तो रहता ही है, लेकिन पंद्रह अगस्त के दिन हम लोगों को बड़ा गौरव होता है और हम नमन करते हैं अपने पूर्वजों को, अपने सैनिक भाइयों को, जिनकी वजह से हमें स्वतंत्रता मिली और आज जिन भाइयों की वजह से हम अपनी स्वतंत्रता को बचा पा रहे हैं। तो मैं सभी को नमन करती हूं और सभी का आभार व्यक्त करती हूं।
देश के अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर गढ़वाल मंडल मुख्यालय पौड़ी में कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत समेत गढ़वाल कमिश्नर विनय शंकर पांडे ने झंडारोहण किया और साथ ही साथ इसके साथ स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों को भी स्वतंत्रता दिवस पर सम्मानित किया गया। साथ ही अब पुलिस के साथ रेस्क्यू करने वाले व्यक्तियों को भी आज पुलिस प्रशासन की तरफ से सम्मानित किया गया। धन सिंह रावत और पौड़ी विधायक ने कहा कि पीएम मोदी के विकास विकास कार्य जो आजकल प्रदेश में लगातार तेज गति से चल रहे हैं, वो विकसित भारत की ओर Uttarakhand को भी ले जा रहे हैं। विकसित भारत का सपना सच हो रहा है, देश उन्नति कर रहा है।
श्री कीरत सिंह।
देखिए, सबसे पहले तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने पूरे देश में विकसित भारत की जो कल्पना हम सब लोगों को दी है कि दो हज़ार सैंतालीस तक देश को विकसित राष्ट्र बनाना है। आज पंद्रह अगस्त को मैं पौड़ी आया हूँ। पौड़ी में बहुत अच्छे कार्यक्रम भी किए गए हैं। मैं जिला प्रशासन का धन्यवाद भी देना चाहता हूँ और विधायक जी का भी कि आज हमने उन शहीद परिवार के जितने भी स्वतंत्रता आंदोलन में हमारे पौड़ी जिले के शहीद हुए लोग हैं, उनके परिजनों को आज हमने सम्मानित किया है और बच्चों के बहुत अच्छे कार्यक्रम हुए हैं। घर घर तिरंगा यात्रा की जो कल्पना हमारे प्रधानमंत्री जी ने दी थी, वो शत प्रतिशत पूरे देश में और पूरे Uttarakhand में घर घर में तिरंगे लगाए गए हैं।
आज पौड़ी में मुख्यालय के अंतर्गत ऑडिटोरियम में बहुत बढ़िया कार्यक्रम रखा गया और ये कार्यक्रम जो था जिला प्रशासन और के द्वारा आयोजित किया। इसमें ये आज जो हमारी स्वतंत्रता दिवस का शुभ अवसर है, ये आज अठहत्तरवीं जयंती हम लोग मना रहे हैं। इस अवसर पर सभी तरह के कार्यक्रम यहाँ पर रंगारंग छोटे बच्चों के कार्यक्रम भी हुए। इस कार्यक्रम में जो है जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी उन लोगों के आश्रित थे, उनको सम्मानित किया गया। पुलिस के कर्मियों के द्वारा भी कुछ लोगों को सम्मानित किया गया, जिन लोगों ने पुलिस की मदद की है, अच्छा कार्य किया है समाज में रहते हुए और पुलिस की मदद की है, तो उन लोगों को भी सम्मानित किया गया।
आज पूरा देश अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को पूरे हर्षोल्लास के साथ मना रहा है। इस अवसर पर Uttarakhand की मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने सचिवालय में ध्वजारोहण किया। मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने ये कहा कि आज हमारे देश को आज़ाद हुए सतहत्तर साल पूरे हो चुके हैं और यह हमारे लिए एक सौभाग्य और गर्व की बात है और ये गौरवान्वित कर देने वाला पल है और हमें अपने देश की आज़ादी और गौरव को सुरक्षित रखना है। इस अवसर पर उन्होंने सचिवालय में मौजूद सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी। उन्होंने कहा कि हम सब की जिम्मेदारी बनती है कि हम ये सुनिश्चित करें कि हमारा देश हमेशा स्वतंत्र रहे।
स्वतंत्रता दिवस है, सतहत्तर साल पूरे हो गए हमारे देश की आज़ादी को। ये हम सब के लिए बहुत सौभाग्य और गौरव का पल है और हम सबको मिलके अपने देश की आज़ादी को सुरक्षित रखना है। धन्यवाद।
तो वहीं राजधानी देहरादून के हरवाला के एक निजी कॉलेज में अगर बात करें तो ऊर्जा फाउंडेशन की तरफ से भारत का विभाजन और उसके प्रभाव कार्यक्रम का आयोजन किया गया और साथ ही साथ इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि के रूप में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट पहुंचे। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलन के साथ हुई और इस संवाद कार्यक्रम में छात्र छात्राओं से संवाद किया गया। महेंद्र भट्ट ने कहा कि आने वाली पीढ़ी को विभाजन के संदर्भ में जानने की आवश्यकता है कि आज़ादी पाने और विभाजन में किस तरह की मुश्किलें पैदा हो गई। अब ऐसा उन्होंने ये कहा कि आज की पीढ़ी को समझने की भी ज़रूरत है कि किस तरीके की परिस्थितियां उस समय रही होंगी जब विभाजन हुआ और अब वह मुश्किल आने वाले समय में ना हो, इसे लेकर अब नई पीढ़ी को तैयार रहना पड़ेगा।
अखंड भारत दिवस भी है और विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में देश के प्रधानमंत्री दो हज़ार इक्कीस से लगातार इस कार्यक्रम को पूरे देश के अंदर कर रहे हैं। आने वाली पीढ़ी लंबे समय तक उस दिन को कभी ना भूले जब देश के स्वरूप को बदला गया और जिस प्रकार से इस विभाजन में अनेकों लोग शहीद हुए, कुर्बानी अपनी अपनी चल अचल संपत्ति को छोड़कर आए। आज भी जब सी ए ए की बात आती है तो कहीं ना कहीं वो एक समर्थन के रूप में समर्थन के रूप में देखा जाए। और मैं कह सकता हूँ आज के युवाओं के बीच में और खासतौर ऊर्जा फाउंडेशन की हमारी दीप्ति जी ने जो कार्यक्रम लिया है, अगले दिनों में ये और अच्छे स्तर पर, बड़े स्तर पर हो, जिससे कि आने वाली पीढ़ी को भी ये ध्यान आए कि आखिर क्या कारण थे हम अलग हुए।
देखिए, एक बार जब एक चीज़ हमें मिलती है तो क्या होता है, युवाओं को पता नहीं है कि उस वक्त क्या हुआ। तो इसीलिए कई बार जो हिस्ट्री है वो केवल हिस्टोरियंस के लिए नहीं होती है। हिस्ट्री जो इतिहास है वो हर एक व्यक्ति के लिए ज़रूरी है जो इस देश में रहता है, क्योंकि जैसे कहते हैं कोई भी पेड़ वो तब तक अच्छा मजबूत रहता है, हरा भरा रहता है जब उसकी जड़ें मजबूत रहती हैं। तो हमें अपनी जड़ तक जानना कि आखिरकार भारत देश की नींव कैसे रखी गई, कैसे हम इंडियन सब कॉन्टिनेंट भारत के महाद्वीप के बारे में बात करते हैं, उसकी क्या परिकल्पना है, ये सब जानकर ही युवा को अवगत कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज वो ज़्यादा बिजी है अपने मोबाइल पर, आज ज़्यादा बिजी है वो सोशल मीडिया पर, तो उसके पास ये जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। उसकी एक छोटी पहल थी।
नहीं, देखिए, ऐसा है कि सवाल ये जाति जनगणना करने का उद्देश्य क्या है। मूल बात ये आ जाती है कि अगर उससे आप जो देश के संसाधन हैं उनके वितरण में आप सहूलियत करेंगे, जो जो वर्ग है जिसको नहीं कुछ मिल रहा है उसको मिलेगा, तो तो हम कहेंगे वो चीज़ बुरी नहीं। परंतु यदि उससे जो हमारे भेदभाव हैं वो और अधिक उजागर होते हैं और बढ़ के सामने आते हैं और आपस में जो मतलब हम अखंड भारत की या एकता की बात करते हैं उसको यदि उससे कहीं नुकसान पहुँचने की संभावना होती है तो निश्चित रूप से वो थोड़ा देखने की बात होगी। तो निश्चित रूप से देखिए, ऐसा है कि विभाजन भारत के समाज में आदिकाल से रहा है और हर समाज में होता है, मगर उस विभाजन में आज जो संसाधनों का बंटवारा है उसमें अगर कुछ सहूलियत हो तो ये बुरी बुरी चीज़ नहीं है। मगर मेन चीज़ है कि किस भावना से इसको किया जा रहा है, ये है।
तो खबर मसूरी से है, जहां पर अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को धूमधाम के साथ हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। तो वहीं आपको बता दें कि इस मौके पर शहीद भगत सिंह चौक से गांधी चौक तक शोभा यात्रा का आयोजन रहा। इसमें शहर के विभिन्न राजनीतिक और सामाजिक संगठनों के साथ साथ विभिन्न स्कूलों के छात्र छात्राओं ने भी भाग लिया। इस मौके पर सुभाष चंद्र बोस छात्रावास के छात्रों ने सामूहिक ध्वजारोहण किया और साथ ही साथ शहर को स्वच्छ रखने में भी अहम भागीदारिता निभाने वाले पर्यावरण मित्रों को भी सम्मानित इस दौरान किया गया।
और संपूर्ण भारतीय जनता पार्टी की ओर से आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं देता हूं।
तो मैं मसूरी की सम्मानित जनता को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। आज गांधी चौक पे स्वतंत्रता दिवस की अठहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है।
आज हम लोगों को, जिन लोगों के वजह से आज हम आज़ादी की सांस ले रहे हैं, उन लोगों ने, जिन लोगों ने उस आज़ादी के लिए बलिदान दिया है, अपने प्राण न्यौछावर किए हैं, उन सबको याद करने का दिन है।
इसमें मुख्य फोकस नगर पालिका का <clears throat> सफाई व्यवस्था पे है <clears throat> और इसी क्रम में हमने वार्डों में सफाई का निरीक्षण करते हुए तीन पुरस्कार तीन अपने कर्मचारियों को दिए।
और क्योंकि हमने आज़ादी देखी है, हमने वो समय नहीं देखा जब देश गुलाम था। उन लोगों ने जो लड़ाई लड़ी है, जो संघर्ष किया है, जिसके लिए प्राण न्यौछावर किए हैं ताकि आज हम इस आज़ादी में सांस ले सकें।
इसके अलावा जो एम आर एफ सेंटर हमारा चला रही है संस्था, उसके कर्मचारियों को भी पुरस्कृत किया गया है कि वो एक अच्छा काम वहाँ एम आर एफ सेंटर पे कर रहे हैं और प्रॉपर कूड़े का निस्तारण मसूरी का हो रहा है।
मैं अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूँ कि हम आज़ाद भारत में जी रहे हैं और उन लोगों को हमें कभी नहीं भूलना चाहिए जिन्होंने इस आज़ादी के लिए प्राण न्यौछावर निछावर किए हैं।
आज ध्वजारोहण
मैं उन सभी को श्रद्धांजलि देते हुए आप सभी को पंद्रह अगस्त की बधाई देता हूँ और साथ में सभी लोगों से आशा करता हूँ कि हम अपने देश को कैसे आगे।
ध्वजारोहण माननीय मंत्री जी मुख्य अतिथि थे, लेकिन वो चूँकि ऊधम सिंह नगर के प्रभारी मंत्री भी हैं, इसलिए वो ऊधम सिंह नगर चले गए।
Lieutenant Vijayalakshmi, Mussoorie girls inter college Mussoorie.
हिंदुस्तानी दूर से देखते थे और सामने स्थित तिलक Library जो हमारी मसूरी लाइब्रेरी है, सीधे उल्टे हाथ में मेरे वहां पे लिखा रहता था Indian and dog are not allowed.
मेरे साथ है मेरे एन सी सी कैडेट। आज हम यहाँ पे गांधी चौक में स्वतंत्रता दिवस के अठहत्तरवें वर्षगांठ को मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं।
बच्चों पता है, ऐसी कली, ऐसी भूमि, ऐसी जगह पर आज बोलने का मौका मिल रहा है, वो स्वतंत्रता दिवस के दिन, जहां पे हिंदुस्तानियों को जाने का मौका नहीं मिलता था, अंदर आने का मौका नहीं मिलता था, बैठ बैठ को सुनने का मौका नहीं मिलता था, तो इससे बड़े गर्व की बात क्या होगी हमारे लिए।
बड़े उल्लास के साथ हमें ये दिन देखने को मिला है। बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानियों ने इस दिन के लिए अपने बलिदान दिए हैं और उन्हीं को याद करते हुए आज हम यहाँ पर उपस्थित। मेरे साथ मेरे एन सी सी कैडेट यहाँ पे उपस्थित होकर राष्ट्रगान तथा राष्ट्रगीत गाएंगे तथा इस सम्मेलन को आ, इस सम्मेलन को सफल बनाएंगे।
और आज इस गर्व की इस गर्व की अभिलाषा को और बढ़ाते हुए मैं उम्मीद करूंगा।
अल्मोड़ा में भी स्वतंत्रता दिवस को लेकर बड़े धूमधाम के साथ सेलिब्रेशन देखने को मिला। इस अवसर पर स्कूल और कॉलेज छात्रों ने अब नंदा देवी मंदिर से अल्मोड़ा बाजार तक विशाल प्रभात फेरी निकाली और भारत माता की जयकारों के साथ पूरे अल्मोड़ा बाजार का भ्रमण भी किया गया और इसी के साथ पूरे जनपद में भाषण और निबंध प्रतियोगिता का भी आयोजन देखने को मिला। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं अल्मोड़ा से सामने आया। अल्मोड़ा में भी स्वतंत्रता दिवस को लेकर बड़े धूमधाम से मनाया गया है। तो वहीं अब इस अवसर पर स्कूल और कॉलेज छात्र छात्राओं ने नंदा देवी मंदिर से अल्मोड़ा बाजार तक विशाल प्रभात फेरी निकाली और साथ ही लोगों को अपने आज़ादी के जश्न को लेकर जागरूक भी किया। भारत माता के जयकारों के साथ पूरा अल्मोड़ा का बाजार गूंजायमान हो गया। इसके साथ ही पूरे जनपद में भाषण और निबंध प्रतियोगिता का भी आयोजन देखने को मिला। तो वहीं अल्मोड़ा जिले विकासखंड सलट के अब आदर्श राजकीय इंटर कॉलेज मनाली के प्रधानाचार्य रविंद्र सत्यावली के नेतृत्व में अब ऐसे में छात्राओं ने, वन कर्मियों ने और साथ ही साथ इंटर कॉलेज मनीला से महाविद्यालय मनीला तक हर घर तिरंगा अभियान के तहत रैली निकाली गई और तिरंगा यात्रा में वंदे मातरम और भारत माता की जय के नारे लगाए गए। स्थानीय ग्रामीणों से हर घर तिरंगा लगाने का भी आह्वान किया गया। इस मौके पर प्रधानाचार्य रविंद्र सत्यावली और वन दरोगा मनीला चंद्रशेखर त्रिपाठी सहित छात्र छात्राएं, वन कर्मी और क्षेत्र जनप्रतिनिधि व स्थानीय ग्रामीण भी मौजूद रहे। तो वहीं हरिद्वार में स्वतंत्रता दिवस का पर्व बड़े उत्साह, जोश और खरोश के साथ मनाया गया। तो वहीं आपको बता दें कि जिले में विभिन्न स्थानों पर कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। जिला कलेक्ट्रेट भवन में जिलाधिकारी धीरज सिंह गब्रियाल ने ध्वजारोहण कर देश की आज़ादी के प्रति अपनी श्रद्धा व्यक्त की। इसके साथ ही हरिद्वार विकास प्राधिकरण के कार्यालय में उपाध्यक्ष अंशुल सिंह ने कर्मचारियों के साथ तिरंगा फहराया और स्वतंत्रता दिवस के महत्व पर अपने विचार भी साझा किए। जिले भर में कई जगहों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं, अब जिनमें Uttarakhand की समृद्ध संस्कृति की झलक भी देखने को मिली।
देखिए, आज हमारा अठहत्तरवां नेशनल इंडिपेंडेंस डे है, तो मैं आशा करता हूँ हमारे देशवासियों को, इवन देशवासियों से पहले मैं अपने ऑफिस से ही आशा करता हूँ, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ हैं, जो हमारे प्रियम्बल में वैल्यू है जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, और जो हमारे डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स पे हमारा देश एक बना था, तो उन वैल्यूज़ को एक बार दोबारा रिविजिट किया जाए और देखा जाए कि कितने संघर्ष के बाद हमारा ये देश बना था और ये वैल्यूज़ ही थी जो इस संघर्ष में हमारे फ्रीडम फाइटर्स को मोटिवेट करती रहीं। और मैं आशा करता हूँ कि हम देशवासी, चाहे कोई भी हो, वो एक छोटा सा इम्प्रूवमेंट देखे अपनी फील्ड।
हरिद्वार में आज शहीद दिवस के अवसर पर स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों और उनके उत्तराधिकारियों को जिला अधिकारी की तरफ से सम्मानित किया गया। हर साल चौदह अगस्त को जिला प्रशासन अमर शहीद जगदीश वत्स की स्मृति में शहीद दिवस का आयोजन करता है और साथ ही अब ऐसे में स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े सेनानियों और उनके उत्तराधिकारियों का भी सम्मान किया जाता है। गौरतलब है कि शहीद जगदीश वत्स भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सरकारी इमारतों पर भारतीय झंडा लहराने के दौरान शहीद हो गए थे, जिनकी याद में कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। और साथ ही जिला अधिकारी धीराज सिंह गर्ब्याल ने बताया कि हर साल शहीद जगदीश वत्स की स्मृति में शहीद दिवस मनाया जाता है। इसमें स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों व उनके उत्तराधिकारियों का सम्मान होता है।
हो गया।
उन्नीस सौ बयालीस में जब अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी तो उसमें जगदीश चंद्र वत्स जी ने, जो कि ऋषिकुल के विद्यार्थी रहे हैं यहाँ पे आयुर्वेद कॉलेज के, उसमें उन्होंने प्रतिभाग किया था और जो छात्रों के समूह ने, गुरुकुल के छात्रों ने जो निर्णय लिया था कि सुभाष घाट पे, कोतवाली में और आपका रेलवे स्टेशन में वो लोग झंडा फहराएंगे, और उसी कड़ी में सुभाष घाट से उन्होंने झंडा फहराना शुरू किया था और जो पहली गोली उनको वहाँ पे लगी, उसके बाद उसकी परवाह न करते हुए जब दूसरी बार कोतवाली में भी उन्होंने झंडा फहराया, दूसरी गोली यहाँ लगी, उसके बाद भी वो रुके नहीं और उन्होंने कोतवाली आपके रेलवे स्टेशन पर जाके जो यूनियन जैक, जो उनका झंडा है ब्रिटिश का, ब्रिटिशर्स का, उसको उतार के जो तिरंगा झंडा फहराया और वहीं पे उन वो शहीद हुए।
तरुण कुमार बेरी जी, तरुण कुमार बेरी जी, तरुण कुमार बेरी जी, यशपाल सिंह ठाकुर जी किधर हैं? यशपाल जी, यशपाल जी, हाँ। मंजूलता भारती जी, मंजूलता भारती जी, हाँ जी, मंजूलता जी, मैं शुभम शर्मा जी, शुभम शर्मा जी, कर करुणा ठाकुर जी, करुणा जी,
तो आज उनका शहीद दिवस है, ये ये मान के चलिए आज बयासीवां शहीद दिवस है।
मेरे मेरे परिवार के आठ आदमी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। मेरी परदादी फ्रीडम फाइटर थी, मेरे तीन दादा फ्रीडम फाइटर थे, मेरी दादी फ्रीडम फाइटर थी, मेरी माँ, मेरे पिता, हम सब के सब आठ आदमी फ्रीडम फाइटर थे।
श्री रविंद्र शर्मा जी,
और सारे देश में ऐसा कोई उदाहरण नहीं मिलता। लगातार जेलों में रही हूँ और मेरा स्वयं जन्म भी बरेली जेल में हुआ था।
अशोक कुमार दिवाकर जी,
और स्वयं सरोजिनी नायडू जो सब मेरे, जिन्होंने मुझे गोद खिलाया था वहाँ जेल में, उन्होंने मेरा ये नाम रखा था।
अशोक कुमार दिवाकर जी, अभी भी कोई छूट गया हो तो आपके पदाधिकारी हैं बता प्लीज, कोई और तो नहीं छूटा?
मैं उसके बाद गुरु कांगड़ी विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर से रिटायर्ड हुआ हूँ। अब जिस अवसर पर हम यहाँ उपस्थित हुए हैं, इस अवसर पर राष्ट्र के में देखते हुए इस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी का कर्तव्य है कि इस राष्ट्र की स्वतंत्रता की रक्षा करें। और जब हम देखते हैं हमारे आसपास का जो सारा वातावरण है वो हिंदुओं के इस राष्ट्र के विरुद्ध में हो रहा है, तो आवश्यकता इस बात की है कि हम इस राष्ट्र की रक्षा करें और उसके लिए पूर्ण समर्पण से।
आ, अगर किसी का छूट गया है, जैसे है यहाँ जो उपस्थित है सभी को सम्मान मिल चुका है, उसके बावजूद भी।
तो वहीं जसपुर नगर पालिका के चुनाव को लेकर बसपा एक्टिव मोड में आ चुकी है। अब ऐसे में नवनियुक्त जिला अध्यक्ष एडवोकेट राजेश गौतम के नेतृत्व में बसपा प्रत्याशी वासिम सिद्दीकी के निवास पर जसपुर विधानसभा कमेटी का गठन किया गया। इसमें विधानसभा अध्यक्ष सहित पदाधिकारियों और सदस्यों की भी जिम्मेदारियां लगाई गई हैं। एडवोकेट राजेश गौतम ने कहा कि जब से हमारा भारत देश आज़ाद हुआ है तब से कांग्रेस की सरकार, बीजेपी की सरकार ही सत्ता पर रही है। अब बीजेपी नागनाथ की तरह, कांग्रेस सांपनाथ की तरह काम करती है। अब बहुजन समाज का आरक्षण खत्म करके, अल्पसंख्यक का आरक्षण खत्म करके यह भारतीय संविधान में परिवर्तन करना चाहती है। हम दो हज़ार चौबीस में जिताकर कांग्रेस और बीजेपी को मुंह तोड़ जवाब देंगे।
जसपुर की जो नगर पालिका है ये हमारी बहुजन समाज पार्टी की ही जीतती चली आई है और इस बार भी हम धुआंधार तरीके से जिताएंगे। और आज हमारा जो यहाँ कमेटी का गठन हुआ है वसीम अहमद सिद्दीकी के यहाँ पर हुआ है। तो हम चाहें कि वसीम अहमद का यहाँ जोर शोर ज़्यादा है कि वसीम अहमद को हम जो है यहाँ पर टिकट देकर नवाजें नगर पालिका का, और सभी हमारी टीम उनको जिताने का प्रयास। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है कि पैसा लेकर लेन देन के हिसाब से टिकट दिया जाता है। हमारे यहाँ क्या है कि सदस्यता शुल्क होता है, जिसमें पचास रुपए की हमारी सदस्यता शुल्क है जो हम पार्टी के पदाधिकारी नियुक्त करते हैं।